Gwalior cricket प्रेमियों के लिए बड़ी खुशखबरी। जी हां, ग्वालियर के श्रीमंत माधवराव सिंधिया नवीन क्रिकेट स्टेडियम में चौदह साल बाद टीम इंडिया खेलने उतरेगी। भारत और बांग्लादेश के बीच छह अक्टूबर को खेला जाने वाला टी ट्वेंटी सीरीज का ये पहला इंटरनेशनल मैच होगा। इसकी जानकारी केंद्रीय दूरसंचार मंत्री Jyotiraditya सिंधिया ने अपने सोशल मीडिया के twitter एक्स हैंडल पर ट्वीट कर साझा की। उन्होंने लिखा है कि चौदह साल का इंतजार हुआ पूरा, समस्त ग्वालियर वासियों को हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं। चौदह वर्ष के इंतजार के बाद शहर में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच छह अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को भारत और बांग्लादेश के बीच खेला जाएगा। नवनिर्मित श्रीमंत माधवराव सिंधिया क्रिकेट स्टेडियम में आयोजित होने वाले ये टी ट्वेंटी मैच निश्चित ही क्रिकेट प्रेमियों के लिए एक सौगात होगा, साथ ही स्थानीय अर्थव्यवस्था को एक नई शक्ति देगा। आपको बता दें कि Bcci के द्वारा दी गई घोषणा के साथ इस बात की जानकारी भी दी गई कि दो हज़ार चौबीस पच्चीस के लिए टीम इंडिया के आगामी होम सीजन में भारत और बांग्लादेश के बीच छह अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को पहला टी ट्वेंटी मैच धर्मशाला में आयोजित होने वाला था, लेकिन अब हिमाचल प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन द्वारा ड्रेसिंग रूम में किए जा रहे रेनोवेशन और नवीनीकरण कार्य के चलते आयोजित नहीं किया जा सकता। ऐसे में स्थान परिवर्तन करते हुए उद्घाटन मैच ग्वालियर के नए क्रिकेट स्टेडियम में आयोजित होगा।